नमस्कार, इस वीडियो में क्लास टेंथ विषय जीव विज्ञान का अध्याय जैव प्रक्रम और पोषण का संक्षिप्त अध्ययन करने वाले हैं। इससे वस्तुनिष्ठ अति लघु उत्तरीय तथा लघु उत्तरीय प्रश्नों का आसानी से हल किया जा सकता है। यह परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के बाद इस अध्याय के सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन अगले वीडियो में करेंगे। यदि चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो ज़रूर लाइक करेंगे। जैव प्रक्रम और पोषण चैप्टर का, यानी कि इसी चैप्टर का यदि पीडीएफ चाहिए तो telegram से प्राप्त कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो चलिए एक एक करके हम लोग प्रारंभ करें इस अध्याय को संक्षिप्त में पढ़ने का। जैव प्रक्रम और पोषण, यही चैप्टर है। तो सबसे पहले हम लोग जैव प्रक्रम और पोषण की परिभाषा समझ लेते हैं। जैव प्रक्रम की परिभाषा इस प्रकार से इसमें संक्षिप्त में डिफाइन किया गया है। वह सभी क्रिया जिनके द्वारा जीवों का अनुरक्षण, अनुरक्षण मीन्स मेंटेनेंस होता है, यानी कि वह सभी क्रियाएं जिसके द्वारा जीवों का अनुरक्षण होता है जैव प्रक्रम कहलाता है। उसके बाद पोषण की परिभाषा हम लोग यहाँ से समझते हैं। पोषण वह विधि है जिससे जीव पोषक तत्व को प्राप्त कर उनका उपयोग करता है, यानी पोषण वह विधि है जिससे पोषक तत्व जीव प्राप्त करता है और उनका उपयोग करता है। अब आगे बात करें तो पोषण के प्रकार की, तो पोषण दो प्रकार के, यानी कि न्यूट्रिशन के दो प्रकार हैं, स्वपोषण और परपोषण। स्वपोषण में इसकी परिभाषा हम लोग समझें तो स्वपोषण, इसमें जीव अपना भोजन खुद यानी कि स्वयं तैयार करता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे सभी हरे पौधे स्वपोषित होते हैं, स्वपोषण की क्रिया करते हैं और इनके जो आवश्यक घटक हैं वह चार हैं। पहला है सूर्य प्रकाश, दूसरा है हरित लवक, तीसरा है जल और चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। महत्वपूर्ण पॉइंट्स इस प्रकार से है कि हरित लवक में हरे रंग का वर्णक पाया जाता है, यानी हरित लवक में हरे रंग का वर्णक पाया जाता है, रंग पाया जाता है, जिसे पर्णहरित कहा जाता है। पत्ता का हरा होना इसी हरित लवक के कारण होता है। पौधे का भोजन बनाना प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहलाती है। उसके बाद प्रकाश संश्लेषण क्या है इसको समझें कि सूर्य प्रकाश, हरित लवक, जल, कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से पेड़ पौधे द्वारा भोजन बनाना प्रकाश संश्लेषण है। और इसके लिए यह अभिक्रिया दी हुई है C O two plus H two O. जब परावैगनी किरण की सूर्य प्रकाश, इसके साथ साथ पर्णहरित के द्वारा प्रतिक्रिया कराई जाती है तो ग्लूकोज सी सिक्स यानी कि सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, इसे ही ग्लूकोज कहा जाता है, यह प्राप्त होता है। उसके बाद ऑक्सीजन और जल भी प्राप्त होता है। पौधों में पोषण, यह महत्वपूर्ण है। पौधे में समान रूप से हम लोग देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पौधों में पोषण की क्रिया होती है, लेकिन कुछ ऐसे भी है परंतु प्रकाश संश्लेषण करने वाले पौधे नहीं हैं। कुछ ऐसे भी पौधे हैं जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते हैं, तो वह है मृतजीवी, यानी पोषण सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से ग्रहण करता है, जिसे मृतजीवी कहेंगे। इसमें गोबर छत्ता प्रमुख है। परजीवी पोषण पोषण के लिए दूसरे जीवों पर आश्रित रहता है, जिसमें महत्वपूर्ण है अमरबेल। आगे हम लोग देखें परपोषण, यानी कि परपोषण क्या है। तो परपोषण की परिभाषा है, इसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है, यानी कि दूसरे पर डिपेंड रहता है, आश्रित रहता है। जैसे हरे पौधे को यदि छोड़ दिया जाए तो जितने भी पृथ्वी पर जीव जंतु हैं सभी में परपोषण की क्रिया होती है। परपोषण के प्रकार, परपोषण के मुख्य रूप से यहाँ पर तीन प्रकार हैं, मृतजीवी पोषण, उसके बाद परजीवी पोषण और तीसरा है प्राणी संपोषण। तो मृतजीवी पोषण मृत जीवों और पौधों के शरीर से अपना भोजन अवशोषित करता है, यानी कि मृत जीवों और पौधों के शरीर से जो अपना भोजन तैयार करता है या प्राप्त करता है, अवशोषित करता है, उसे मृतजीवी पोषण कहा जाता है। एग्जाम्पल में है कवक, बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ। परजीवी पोषण में जीव दूसरे जीव के संपर्क में रहकर भोजन ग्रहण करता है, यह अस्थायी रूप से रहता है या तो फिर अस्थायी रूप से रहता है। तो इसमें उदाहरण के तौर पर है गोल कृमि, हुकवर्म, टेपवर्म, मलेरिया परजीवी इत्यादि। तीसरा में हम लोग देखे थे कि प्राणी संपोषण है, जिसमें जीव अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में ग्रहण करता है, जैसे मनुष्य हो गया, मेढक, अमीबा, यह प्राणी संपोषण जीव कहलाता है। इसके बाद प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि, इसे हम लोग थोड़ा समझें कि प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि क्या है। पत्तियों पर जब सूर्य प्रकाश, सूरज की रोशनी पड़ती है तो क्लोरोफिल विकिरण ऊर्जा का अवशोषण कर पत्तियों में उपस्थित जल ऑक्सीजन हाइड्रोजन में बढ़ जाता है, यानी कि O2 और H2 में बढ़ जाता है तथा एस्टोमाटा, इसे ध्यान रखिएगा, एस्टोमाटा द्वारा ऑक्सीजन बाहर निकल जाता है, यानी कि वातावरण में चला जाता है और हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर ग्लूकोज बनाता है। तो इस प्रकार से प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि है। उसके बाद आगे है अमीबा में पोषण। यह सरल प्राणी संपोषी जीव है, यानी कि सरल प्राणी संपोषी मृदुजलीय एक कोशीय तथा अनिश्चित आकार का प्राणी है। पोषण के लिए इसमें कोई विशेष अंग नहीं होता है। कूटपादों से भोजन ग्रहण करता है और इसका प्रोसेस है पोषण का। सबसे पहले अंतर्ग्रहण होता है, पाचन होता है, उसके बाद बहिष्करण होता है। अमीबा का आप चित्र बना सकते हैं आसान तरीका से, इसे बनाना बहुत सिंपल है। यह जो पार्ट है, यह पार्ट और यह पार्ट, ये वाला पार्ट देख रहे हैं, ये वाला पार्ट, यह कूटपाद कहलाता है। बीच में केंद्रक होता है, इसे केंद्रक कहेंगे, केंद्रक, केंद्रक कहा जाता है। उसके बाद भोजन इन कूटपादों की सहायता से, यह जो कूटपाद है इन कूटपादों की सहायता से भोजन अंतर्ग्रहण करता है। उसके बाद अंतर्ग्रहण के बाद पाचन की क्रिया होती है। उसके बाद पचने के बाद जो अवशिष्ट पदार्थ होता है उसे बाहर निकाल दिया जाता है, जिसे बहिष्करण कहा जाता है। उसके बाद अमीबा के समान ही मिलता जुलता पैरामीशियम है। यह भी अमीबा की तरह सरल प्राणी संपोषी मृदुजलीय एक कोशीय निश्चित आकार का प्राणी है। ध्यान रखिएगा कि अमीबा वो निश्चित आकार का प्राणी था, लेकिन पैरामीशियम इसका जो आकार है, इसकी जो आकृति होती है वह निश्चित होती है और पोषण के लिए निश्चित अंग होता है। लेकिन अमीबा में पोषण के लिए कूटपाद से भोजन ग्रहण करता नहीं, किसी भी दो कूटपाद से वह भोजन को अंतर्ग्रहण करता है, लेकिन पैरामीशियम में पोषण के लिए एक निश्चित अंग निर्धारित किया गया है। तो इस प्रकार से अमीबा में पोषण क्रिया और पैरामीशियम में पोषण की क्रिया हम लोग समझे। आगे है कि मनुष्य का पाचन तंत्र। तो भोजन के पाचन के लिए विशेष अंग होते हैं। भोजन के पचने के लिए मनुष्य में विशेष अंग होते हैं जिसे आहार नाल कहा जाता है। आहार नाल पाचन ग्रंथियां और पाचन क्रिया मिलकर पाचन तंत्र का निर्माण होता है। आहार नाल की लंबाई 8 से 10, यहाँ पे मीटर लिखिएगा, मिसिंग हुआ टाइप में, 8 से 10 मीटर होती है।
मुख से प्रारंभ होकर, यानी कि मुख से प्रारंभ होकर के यह मल द्वार यानी कि रेक्टम तक जाती है। पाचन तंत्र निम्न है। मुख गुहा, यह आहार नाल का पहला भाग है जिसमें जीभ तथा दांत होते हैं। जीभ में स्वाद कलियां पाई जाती है और इन्हीं स्वाद कलियों की सहायता से वह जीभ भिन्न भिन्न प्रकार के स्वाद को डिफरेंस करते हैं, अलग अलग करते हैं। मुख में कुल मिलाकर के बत्तीस दांत होते हैं जो कि वयस्क मनुष्य में पाया जाता है, जिसे चार भागों में बांटा गया है। पहला है कतर्णक, जिसे इनसाइजर कहा जाता है। दूसरा है भेदक, जिसे केनाइन कहा जाता है अंग्रेजी में। तीसरा है अग्रचवर्णक, जिसे प्रीमोलर, और चौथा है चवर्णक, जिसे मोलर कहा जाता है। दांत के ऊपर यानी कि दांत के ऊपर सबसे ऊपरी भाग डेंटाइल होती है, जिस पर एनामेल की कड़ी परत होती है या बहुत कड़ी होती है। इसी के सहायता से, एनामेल की सहायता से दांत की रक्षा होती है। उसके बाद ग्रसनी है, मुख गुहा का पिछला भाग है, जिसमें निगल द्वार और कंठ द्वार में खुलता है, यानी कि निगल द्वार और कंठ द्वार में खुलता है। और एपिग्लोटिस से कंठ द्वार ढक जाने पर भोजन श्वास नली में नहीं जा पाता है। उसके बाद तीसरा है ग्रास नली। भोजन का क्रमाकुंचन से आगे बढ़कर आमाशय में जाता है भोजन, यानी ग्रास नली में क्रमाकुंचन होता है, उसके बाद भोजन बढ़कर के आमाशय में जाता है। ग्रास नली में पाचन की क्रिया नहीं होती है, ग्रास नली में पाचन की क्रिया नहीं होती है। चौथा इसका है आमाशय। आमाशय का अग्रभाग कार्डियक और पीछे का भाग यानी कि पश्च भाग पाइलोरिक कहलाता है। बीच का भाग फुंडिक कहलाता है, यानी कि कार्डियक तथा पाइलोरिक के बीच का भाग फुंडिक कहलाता है। उसके बाद छोटी आंत है, छः मीटर लंबा, यानी कि छोटी आंत की लंबाई छः मीटर, उसके बाद इसकी चौड़ाई दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आहार नाल का सबसे यह लंबा भाग होता है जिसमें पाचन की क्रिया पूर्ण हो जाती है। मांसाहारी के बनिस्पत शाकाहारी जंतुओं में, यानी कि जो मांस मछली खाने वाले हैं उस जंतु के अपेक्षा शाकाहारी जंतुओं में आंत की लंबाई अधिक होती है। उसके बाद यकृत है, यह सबसे शरीर की बड़ी ग्रंथि होती है जो कि एक दशमलव पाँच के जी के भार के बराबर होता है। यकृत कोशिकाओं से पित्त का स्राव होता है।
जो पित्ताशय में जमा होता है। उसके बाद आगे है अग्नाशय, इसमें ट्रिप्सिन, इमाइलेस, लाइपेस, न्यूक्लियस नामक एंजाइम पाए जाते हैं। और अंत में है सातवां नंबर बड़ी आंत। यह दो भागों में बटा होता है, कोलन और रेक्टम, यानी कि बड़ी आंत दो भागों में विभाजित होता है, जिसे कोलन और रेक्टम के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से हम लोग इस वीडियो में जो महत्वपूर्ण बातें थी उसका अध्ययन किए, यानी कि उस चैप्टर का जो कि जैव प्रक्रम और पोषण से संबंधित एक संक्षिप्त जानकारी हम लोग प्राप्त किए, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब इस जानकारी की सहायता से लगभग जो भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न तथा लघु उत्तरीय प्रश्न है, उसको आसानी से हल किया जा सकता है और उसका अध्ययन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे। बस तब तक के लिए धन्यवाद।